कॉंग्रेस तंगठन में बदलाओ तो हो चुका है, मगर लगता है कि कॉंग्रेस में कुछ बड़ा होने वाला है। दरसल हाई कमान के फैसले से कई विधायक नाराज हैं, नाराजी इसकदर बढ़ चुकी है कि कई नेता कॉंग्रेस को अलविधा भी कह सकते हैं, बहुत चल्द बैठा कर वो बड़ा फैसला भी ले सकते हैं। कॉंग्रेस में बड़ाओ के साथ ही पार्टी के अंदर बगावत शुरू हो गई है। कॉंग्रेस के कुछ नेता कह रहे हैं कि हाई कमान के इस वैसले से कारेकरता नाराज है। कॉंग्रेस हाई कमान ने हाली में संगठन में बदलाव किया। करन माहरा को प्रदेश अध्यक्ष बनाए गया है जबके यश्पाल आरे को नेता प्रतिपक्ष और भुवन चंद्र कापडी को उप नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी दी गई है। मगर ये तीनों ही नेता कुमाओं से तालुक रखते हैं। हाई कमान के फैसले से गड़वाल से कॉंग्रेस का बड़ा खेमा नाराज चल रहा है। मैं समझता हूँ कि जो पाल्टी के बर इस नेताओं ने कहा है। आज ही प्रभारी जी का बयान आया है कि बहुत सोच समझकर पाल्टी हाई कमान ने लिया है। और अगर कोई ऐसी इस्तिती आएगी तो हाई कमान निगाह बनाए हुए है। राजनितिक गलियारों में चर्चा इस बात को लेकर भी है कि हाईकमान के फैसले से दस विधायक नाराज है नाराज विधायकों में हरीश्धामी मनोस्तिवारी, मदन बिष्ट मयूख महर, खुशाल सिंग अधिकारी मंता राकेश, विक्रम नेगी राजेंद्र भंडारी के नाम की चर्चा नाराज विधायक जल्द ही एक गोपनी बैठक कर सकते हैं, इस बैठक में कोई बड़ा फैसला किया जा सकता, चर्चा ये भी है कि कई लोग इतने नाराज हैं कि कॉंग्रेस पार्टी को छोड़ने पर भी विचार कर सकते हैं एबीपी गंगा के लिए दहरा धूं से रभी कैंतुरा की रिपूर्ट